तुलसी पीट संस्थापक जगत गुरू राम भद्राचारे ने राजधानी जैपुर में शिराम कथा के दौरान कश्मीर में धारा 370 और पाकिस्तान का जिक्र किया और होनी कहा कि धारा 370 की बात मत करो थोड़े दिन में ही पाक अधिकरत कश्मीर यानि पीयो के भी हमारा होगा अब वो दिन दूर नहीं जब विश्व के नक्षे से पाकिस्तान का नामून निशान मिट जाएगा आईए बताते हैं क्या है पूरा मामला जगत गुरू राम भद्रचारे ने रविवार को जैपुर में राम कथा के दौरान कश्मीर और पाकिस्तान का जिक्र किया और होनी कहा कि कश्मीर हमारा है और हमारे देश का अभिन अंग है इसे देश से कोई अलग नहीं कर सकता उन्होंने कहा कि भगवान राम ने देश को एक करने का काम किया है उन्होंने देश के पहले प्रधान मंतरी जवाहरलाल नहरू का नाम लिये बिना कहा कि हमारे देश का दुर्भाग्ये देखिए कि पहले प्रधान मंतरी ने देश को बांटने का काम कर दिया जो कश्मीर हमारी भारत का मुकुट मनी है जो रिशी कशिब की जन्म सली है जहां भगवान शिब अमरनात की रूप में विराजमान है और माता वैशनो देवी का धाम है उससे आधा कर दिया गया कश्मीर का आधा हिस्सा पाकिस्तान को दे दिया और जो हिस्सा बचा उसमें धारा 370 लगवा दी ज्योतिशमट के संक्रशारिय अभी मुक्तेश्वर आनंद सरस्वती द्वारा कश्मीर में धारा 370 बहाल करने को लेकर दिये गए बयान पर रामभद्रचालिय बोने कि अभी एक व्यक्ती का बयान आया है जिससे मैं काफी दुखी हुआ वो व्यक्ती खुद को शंक्रशार्य कहता है मैं कहूंगा कि वो शंक्रचारे भी नहीं है ये मामला अभी कूट में विचारधीन है उस व्यक्ती ने बयान दिया कि कश्मीर में धारा 370 बहाल कर दी जाए धारा 370 कोई खिलोना नहीं है जो इसे बहाल कर दिया जाए ऐसे लोगों पर ध्यान नहीं देना चाहिए रामभद कश्मीर भी हमारा होगा वो दिन दूर नहीं जब विच्व के नक्ष से पाकिस्तान का नामों निशान मिट जाएगा पहले हमारे ही कश्मीर में हम वंदे मात्रम नहीं कह सकते थे कोई होटल या जमीन नहीं खरीद सकते थे लेकिन धारा 370 हटने के बाद हमें ये अधिकार मिला कि देश का कोई भी नागरेक अब वहाँ जमीन खरीद सकता है इस अपसर पर टिप्टी सीम दिया कुमारी भी रामकथा में आशिरबाद लेने पहुंची रामकथा का आयूजन भी उनहीं के विधान सभाशेत्र में किया जा रहा है इसके लिए हम राजम्यतिक आफान तो करी रेहे हैं कूट्नीतिक आफान भी कर रहे हैं चैनलमान के लिए हम क्यों QUE हम लोग अध्यात्मिक हैं तो हनलमान क्यों कुम पकटार है मुझे बिस्वास है कि बहुत जल्दी पाक अत्रीब कस्मिर हमें मिल जाएगा जब तक कृष्ण जर्म भूमिका निर्णे नहीं आ जाता हमारे दुकूल तब तक किसी भी कृष्ण मंदिर में में दर्शन करने नहीं होगा। जब तक किसी भी कृष्ण में दर्शन करने नहीं होगा। जब तक कृष्ण जर्म भूमिका निर्णे नहीं आ जाता हमारे दुकूल तब तक किसी भी कृष्ण मंदिर में में दर्शन करने नहीं होगा। इसके लिए जन चेतना जागरत करने का काम अपलागातार करें। अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।